यो तो शोशल मीडिया पर कई सारी तस्वीरे कैट्रीना विकी सलमान रनभीर कपूर को लेकर वाइरल हो रही है जिन्हें या तो फोटोशॉप की मदद से एडिट किया गया है या तो वो तस्वीरे पूरी तरहा से नकली है लेकिन कुछ तस्वीरे ऐसी भी है जहां पर वो तस्वीरे तो सच है लेकिन उन्हें इस तरीके से शोशल मीडिया पर पेश किया जा रहा है मानो देखने में ये लगता है कि वाकी ये सब कुछ अभी हुआ हो ऐसी ही कैट्रीना कैफ के एक तस्वीर शोशल मीडिया पर वारल हो रही है जिस तस्वीर में कैट्रीना कैफ कैट्री हुई थी और इस बीच कुछ ऐसा सीन देखा था कैट्रीना कैफ ने कि वो मूठ चुडाती हुई नजर आई थी उसे पिक्चर को कैप्चर करते हुए उसे सलमान खान के साथ लगा दिया गया और अब शोशल मीडिया पर ये खबर वारल हो रही है कि कैट्रीना कैफ और सलमान खान से जोड़कर और उसकी शादी के बाद से जोड़कर इस तरीके से शोशल मीडिया पर पेश किया जा रहा है बाकि क्या है इस खबर का पूरा सच देखिए रिपोर्ट जैसा कि आप सब ने हमारे रिपोर्ट के हैड्लाइन देखी ही होगी जिसमें हमने कैट्रीना कैफ ने शादी के बाद सलमान खान को चुड़ाया मूँ क्या यह खबर सच है या फिर इस तस्वीर का सच क्या है तो इसी वारल तस्वीर और वारल खबर का सच हम आपको बताएंगे दर असल कैट्रीना कैफ के बेहद ही पुरानी तस्वीर है जो शोशल मीडिय पर मौजूद है जसमें कैट्रीना कैफ मू चिडाती हुई Factory यही है लेकिन यहांपर कैट्रीन की इना ही बता दे कि अब कैट्रीना काई यह इंपसे को रहा खबर सामने है और यह बात तो यहां पर सिर्फ सलमान नहीं बलकी केट्रीना कैफ के एक्स बाइफरेंट रन्बीर को लेकर भी ऐसे ही बाते शोशल मीडिया पर सामने आ रही थी ऐसे में आप ये तस्वीर जब सामने आई तो लोगों ने इस तस्वीर को सलमान खान के साथ मर्च करके लगाना शुरू कर दिया बता दे कि ये तस्वीर कैट्रीना की असली है लेकिन इस तस्वीर को इस तरीके से पेश किया जा रहा है लोगों के सामने जिससे देख कर ये लग रहा है कि केटरीना कैफ शादी के बाद सलमान को मूँ चुडाती नज़रा रही है क्योंकि केटरीना की शादी काफी अच्छी लड़ के और काफी अच्छी एक्ट विकी कोशल के साथ हो गई है लेकिन आपको बता दे कि इस तस्वीर को फोटोशॉप की मदद से एडिट किया गया है जहां पर एक तरफ केटरीना कैफ का ये मूँ चुडाती हुई तस्वीर ली गई है और दूसरी तरफ सलमान खान का रोता हुआ चहरा लिया गया है जिससे की सामने वाले को देख कर ये लगे कि कैटरीना तो भाई अपने शादी से काफी खुश है और इसलिए वो सलमान को मूँ चुडा रही है और दूसरी तरफ सलमान खान इसलिए दुखी है क्योंकि उनके हाथ से कैटरीना कैफ निकल गई है लेकिन आपको बता दे कि इन तस्वीरों को एडिट किया गया है और इस तरीके की खबरों को सोचल मीडिया पर वाइरल किया जा रहा है लेकिन इस तस्वीर का पूरा सच क्या है इसका खुलासा हमने इस रिपोर्ट में कर दिया है नेक्सनलाइफ की रिपोर्ट खान के साथ लगा कर इस तरीके से लोगों के सामने पेश किया जा रहा है जिसे देख कर यही लग रहा है कि शादी के बाद कैटरीना सल्मान को इस तरीके से ट्रीट कर रही है आज के लिए सर्फ इतना ही तब तक लिए गुडबाए